Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आप अपने vivo v30 pro के फ़ोन को रीसेट कैसे करेंगे। फ़ोन को रीसेट करने का दोस्तों सही तरीका क्या है आपको इस वीडियो में बताएंगे। और रीसेट चार पांच प्रकार के होते हैं, कौन सा रीसेट आपको कब करना चाहिए और कौन सा रीसेट करने से क्या होता है इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो सबसे पहले आप अपने फ़ोन के सेटिंग में आ जाओ। सेटिंग में आने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपके स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगा। सबसे ऊपर सर्च का आइकन मिलेगा, आप सर्च पे क्लिक करिए और यहाँ पे लिख दीजिए रीसेट। सिर्फ आपको रीसेट लिखना है। यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा रीसेट ऑप्शन नाम से, सबसे ऊपर रीसेट ऑप्शन का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद बीच में देख पाएंगे रीसेट ऑप्शन है, हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख पाएंगे कुछ ऐसा इंटरफेस। एक ऑप्शन आपको सबसे ऊपर मिलता है reset wifi mobile and Bluetooth का ऑप्शन, इस पर क्लिक करते हो। सबसे नीचे रीसेट सेटिंग पर का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करोगे। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अगर आपकी वाईफाई मोबाइल डाटा ब्लूटूथ का प्रॉब्लम है तो आपकी ये तीनों प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। रीसेट ऐप परफॉर्मेंस है, अगर आप इसको यहाँ से रीसेट कर देते हैं सारे एप्लीकेशन डिफ़ॉल्ट हो जाएंगे, मतलब बिल्कुल नए हो जाएंगे। और यहाँ पे है रीसेट ऑल सेटिंग, अगर आप रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक करते हैं आपके फ़ोन के सेटिंग में कोई भी प्रॉब्लम है तो सिर्फ आपको रीसेट ऑल सेटिंग करना चाहिए। इसके बाद है इरेज ऑल डाटा, जिसे कहते हैं factory reset. अगर आप पूरे फ़ोन को फॉर्मेट करना चाहते हैं, पूरा फ़ोन रीसेट करना है तो इस पर क्लिक करके सबसे नीचे इरेज ऑल डाटा पे क्लिक करिए। स्क्रीन लॉक का पासवर्ड मांगेगा, इंटर कर देंगे, पूरा फ़ोन रीसेट हो जाएगा, सब कुछ डिलीट हो जाएगा, सिर्फ सिम का और मेमोरी कार्ड का डिलीट नहीं होता है।